हेलो एवरीवन, मैं हूं advocaterahulmishra और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि पुलिस की बदतमीजियां किस तरीके से बढ़ गई हैं फर्जी मुकदमा लिखाने के नाम पर। अब आप समझ लीजिए, जब लड़कियां 376 का मुकदमा, जो सीधी सादी भोली भाली लड़कियां हैं, जो एक्चुअल में जानती हैं कि उन्होंने किसी के साथ अगर संबंध बनाया है तो कंसेंट से बनाया है, और वो उस कंडीशन में 376 जैसी संगीन धारा में मुकदमा रजिस्टर नहीं कराना चाहती हैं, लेकिन फिर भी पुलिस उनकी सारी बातों को नजरअंदाज करते हुए 376 जैसी संगीन धारा में मुकदमा लिख के उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा भी डाउन करती है और उस लड़की की भी और लड़के की भी इज्जत को वो बुरी तरीके से उछालती है और लड़के को गिरफ्तार करके चालान करके तुरंत जेल भेज देती है। अब डिटेल में बात करता हूं इस केस के बारे में, जो कि पंजाब का केस है। हमारे क्लाइंट ने हमें अप्रोच किया। अब इस मैटर की हम लोग क्वेश्चनिंग में जा रहे हैं और पुलिस के खिलाफ भी इस मैटर में कार्रवाई हम करने वाले हैं। अब डिटेल में आपको बताऊं उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आ रहे हैं या अभी तक आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ एक हम्बल रिक्वेस्ट और है, अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो लखनऊ, दिल्ली, इलाहाबाद में अपनी अपॉइंटमेंट फिक्स कराकर मुझसे मिल सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, लेकिन डायरेक्ट कॉल नहीं करिएगा, पहले व्हाट्सएप के थ्रू अपनी अपॉइंटमेंट कराइएगा, फिर बात होगी। देखिए दोस्तों, एक लड़का लड़की दोनों लोग सहमति से रिलेशनशिप में थे, उन लोगों के बीच में बातचीत, प्यार मोहब्बत सब कुछ था, लंबा रिलेशनशिप था, लेकिन किसी कारण की वजह से उनका रिलेशनशिप टूट गया क्योंकि पेरेंट्स नहीं मान रहे थे दोनों लोगों के। तो दोनों लोगों ने डिसाइड करा कि हम आपसी सहमति से अलग हो जाते हैं, माता पिता के अनुसार ही हम लोग अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं और शादी किसी और से कर लेते हैं। यहाँ तक की सारी चीजें ठीक थी, ना लड़की की तरफ से कोई कंप्लेंट आई, ना लड़के की तरफ से कोई कंप्लेंट आई। अब अचानक से लड़की के फोन में जो लड़के के साथ कुछ प्राइवेट फोटोज थी और कुछ नॉर्मल फोटोज थी, किसी फ्रेंड ने लड़की के या किसी थर्ड पार्टी ऐप ने या किसी व्यक्ति ने किसी तरीके से उस फोटो को वायरल कर दिया। अब लड़की और लड़की के पिता चूंकि इस मैटर को लेके बेहद परेशान हो गए क्योंकि उनकी प्राइवेट फोटोज जो है वायरल हो गई। लड़की का प्राइमा फेसाई पहली बार में शक होना वाजिब था लड़के के ऊपर ही, तो लड़की कंप्लेंट कराने के लिए पुलिस स्टेशन में गई कि उसकी फोटोज और वीडियोस किसी व्यक्ति ने वायरल कर दी है, क्योंकि लड़का उस फोटो में था लड़की के साथ, वो फोटोज वायरल हुई थी। तो पुलिस ने लड़के को फोन करा, लड़के को बुलाया। मैं हमेशा मना करता हूं आप लोगों से कि अगर आपको पुलिस स्टेशन से कॉल आता है तो डायरेक्ट नहीं जाइएगा और आप गिरफ्तार हो जाएंगे, पुलिस आपका फोन छीन लेगी, सारे एविडेंसेस आपके मिटा देगी। सेम एज इट इज लड़के के साथ हुआ। लड़के को पुलिस ने बुलाया और लड़के को पुलिस ने गिरफ्तार करा, वहीं से चालान करके जेल भेज दिया और उसका फोन अपने पास जब्त कर लिया। अब आप समझ लीजिए ये सारी घटनाक्रम लड़के के साथ हो गई। अब चूंकि लड़की और उसके पिता को जानना था कि ये भाई इनकी फोटोज वायरल किसने करी, तो लड़की ने लड़के के खिलाफ कोई कंप्लेंट नहीं दी, लेकिन पुलिस ने उनकी तहरीर बदल दी। पुलिस ने, जी हाँ, जब वो रिपोर्ट एप्लीकेशन लेके गए थे कि हमें इस मैटर की जांच करानी है कि किसने उनकी फोटोज वायरल करी है, इस घटनाक्रम को विस्तार पूर्वक समझा जाए और देखा जाए और जांच करके निकाला जाए और उस दोषी को जेल भेजा जाए। लेकिन पुलिस क्योंकि जांच सही से करना नहीं चाहती, अपना काम कम करना चाहती, किसी प्रकार का काम नहीं करना चाहती, कोई एफर्ट नहीं डालना चाहती। तो पुलिस ने क्या करा, उसी लड़के को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया और उसी के ऊपर सारे एलिगेशन लगा दिए कि इनके द्वारा फोटोज वायरल करे गए, इनके साथ शारीरिक संबंध बनाते थे, रेगुलर बेसिस पर इन्हीं के साथ ये सेक्सुअल रिलेशनशिप बिल्डअप करते थे और लड़की लड़के का ब्रेकअप हो गया। लड़की को ब्लैकमेल करने के लिए उन्होंने, इन्होंने उसकी फोटोज वायरल कर दी। अब लड़की जो मूल तहरीर लेके गई थी उस मूल तहरीर को इन्होंने बदल दिया और प्रेशर इनके ऊपर डाल दिया कि ऐसा है तुमको हम जेल भेज देंगे अगर तुम ये तहरीर नहीं दोगी तो। तो लड़की ने मजबूरी में, मजबूरी में कहो या डर में कहो, जिसमें कहो, उसने वो तहरीर पर हस्ताक्षर कर दिए। अब पुलिस स्टेशन से लड़की निकल के आती, लड़का जेल चला जाता है। लड़की कहती कि मैं तो इनके खिलाफ 376 लिखाना नहीं चाहती थी, मुझे पता ही नहीं 376 होता क्या। अब आप समझ लीजिए ये आलम है। तो लड़की ने 164 स्टेटमेंट हुआ, लड़की को मैंने समझाया अगर तुम्हारे साथ इस प्रकार का किसी तरीके का कृत्य लड़के ने नहीं करा है तो तुमको इस मैटर में 164 के स्टेटमेंट में यही कहना चाहिए कि लड़के ने तुम्हारे साथ किसी प्रकार की जोर जबरदस्ती नहीं करी थी और तुम केवल और केवल जो है उस पर्टिकुलर कंटेंट की जांच कराना चाहती हो कि किसने तुम्हारे वीडियोस और फोटोज को वायरल किया। अब आप अंदाजा लगा लीजिए, लड़की ने लड़के के पक्ष में बयान दे दिया। अब पुलिस का क्या होगा, पुलिस के खिलाफ हम लोग जांच बैठाएंगे, पुलिस के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराएंगे। और दूसरी चीज ये है, हाई कोर्ट से जाके इस पर्टिकुलर एफआईआर को Punjab and Haryana high court से जाकर इस मैटर में इस एफआईआर को अब हम क्वैश कराएंगे और लड़के को रिलीज कराएंगे, बाहर आएंगे। मेरा बताने का पर्पज ये है कि पुलिस की जो नैतिक जिम्मेदारियां हैं, जो नैतिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, पुलिस उनको न फुलफिल करके लोगों को हैरेस कर रही, परेशान कर रही, उनके जीवन को नष्ट कर दे रही। और पुलिस वालों को अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए कि उनके कंधे पे सितारे लगाए गए हैं, कमर में पिस्टल खोसी गई है, तो अपराधियों को परेशान करने के लिए, ना कि आम आदमी को, ना कि सही आदमी को। लड़की जब कह ही नहीं रही कि उसने उसका बलात्कार किया, तो आपने बलात्कार में मुकदमा कैसे रजिस्टर कर दिया? मैं कह रहा हूं अगर वायरल करने का शक था तो आपको IT act में उसके खिलाफ मुकदमा रजिस्टर करना चाहिए था, लेकिन आपने रेप जैसे ऑफेंस में मुकदमा रजिस्टर करके पूरी लड़के की लाइफ स्पॉइल कर दी। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि जब भी पुलिस स्टेशन से कॉल आए डायरेक्ट नहीं जाइएगा, अपने लॉयर को भेजिएगा। लॉयर साहब की मदद से ही आप निकल पाएंगे। अगर आप ओवर स्मार्ट बनेंगे तो आप जेल में ही रहेंगे, बाहर नहीं आ पाएंगे। और बहुत सौभाग्यशाली लोग होते हैं जिनकी एक्स गर्लफ्रेंड उनके खिलाफ 376 जैसे मुकदमे नहीं लिखाती है, वरना पैसे के लिए लोग किसी हद तक गिर जा रहे हैं और किसी प्रकार की धारा में मुकदमा पंजीकृत करा दे रहे हैं। इसलिए अलर्ट रहो, सावधान रहो, सतर्क रहो। बाकी कोई समस्या हो संपर्क करो, हम पूरी मदद करेंगे। बेटर लीगल कंसल्टेंसी के लिए आप अपने लॉयर साहब से बात करें, वही आपको अप्रोप्रिएट सजेशन देंगे, सही सजेशन देंगे, सही मार्गदर्शन देंगे और आपकी हेल्प करेंगे। बाकी जितना महिलाओं से दूर रहोगे उतना सुरक्षित रहोगे और आसपास मंडराओगे तो जेल चले जाओगे।